आपके पास motorola edge 30 है या फिर 30 ultra है या फिर 30 fusion है तो उसके अंदर ऐप आइकन स्टाइल या ऐप आइकन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो उसको करने के लिए सिंपली आपको होम स्क्रीन पर ऐसे टैप करके होल्ड करना होता है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा होम सेटिंग्स, इस पर आपको जाना है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आइकन साइज, यानी कि इसमें आपके आइकन की साइज़ की बात हो रही है कि आपको कैसा करना है। साइज छोटा रखना है तो छोटा कर लेंगे, बाकी बड़ा करना होगा तो बड़ा कर लेंगे। ठीक है, जैसे प्लस पे टैप करेंगे तब भी आपका बढ़ता जाता है, बाकी माइनस पे करते हैं तब आपका घटता जाता है। बाकी यहाँ से मैनुअली आप जाके इसको एडजस्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे नॉर्मल रखता हूँ, बाकी अगर आपको थोड़ी सी ज़रूरत है तो लार्ज पे जाके आप ऐसे कर लेंगे। करने के बाद बैक कर देना है तो यहाँ पे आपको दिख जाता है रॉ लेवल, इस पर आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको डोंट शो ऑप्शन होता है। कभी कभी ऐसा होता है कि आपका ऐप का नाम शो नहीं करता है यहाँ पे, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे कोई नाम शो नहीं करता, तो उस कंडीशन में आपको जाके यहाँ पे आपको कर लेना होता है। वन रो में करेंगे तो यानी कि एक ही लाइन में आपका सारा नाम शो करता है, बट एक लाइन में लाइन में शो कर रहा होगा तो आप देख पा रहे होंगे कि आधा नाम यहाँ पे शो ही नहीं कर रहा। तो उस कंडीशन में आपको करना क्या है, सिंपली वापस उसी जगह जाएंगे, सॉरी ये वाला ऑप्शन दिख रहा है टू रो, इसको आपको इनेबल कर देना है। इनेबल करने से क्या फ़ायदा होता है कि दो दो लाइन में आपका शो करता है तो पूरा ऐप का नाम भी शो करने लगता है। ये तो रही बात आपके नाम और हाइट की। अब मान चलो आपको इसकी स्टाइल चेंज करनी है तो उस कंडीशन में आपको करना क्या है, सिंपली होम स्क्रीन पे वापस से टैप करना है। यहाँ पे आपका पर्सनलाइज का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको चले जाना है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये वाला ऑप्शन कलर का, तो इस पर आपको जाना है। तो यहाँ पर आपको नीचे की साइड दिख जाता है थीम्ड आइकन्स, इसको जब इनेबल करते हैं तो आपका डायरेक्टली आइकन का कलर ही पूरा चेंज हो जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कुछ इस तरह से। यानी कि जो भी आपका यूआई कलर होगा उससे मिलता जुलता आपका कलर डायरेक्ट आइकन का हो जाता है। तो यहाँ से कर लेंगे। बाकी इसकी बात रही अगर आपको स्टाइल चेंज करना है, वापस इसी पे टैप करेंगे, पर्सनलाइज पे जाएंगे टैप करके, और यहाँ पे आपको दिख जाता है आइकन शेप। तो यहाँ पे आपको जाना, जो भी आपको शेप देना अपने आइकन का ऐसे शेप कर लेना होता है, तो ऑटोमेटिकली आपका आइकन का स्टाइल भी चेंज हो जाएगा कुछ इस तरह से, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, बाकी ये कलर वाला अगर आपको बंद करना है तो वापस उसी जगह जाएंगे, इसको आपको बंद कर देना होता है तो ऑटोमेटिकली आपका कलर बंद हो जाता है। तो नॉर्मली जैसा था वैसा हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से कर लेंगे। बाकी मान चलो अगर आप कभी भी होम स्क्रीन से कोई भी ऐप ऐसे डिलीट कर देते हो या रिमूव कर देते हो, जस्ट लाइक ऐसे यहाँ से जाके आप डिजेबल कर देते हो। डिजेबल करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ से हटने के बाद ये आपका गैप ऑटोमेटिकली आपका फिल हो जाता है। अगर आपके फ़ोन में नहीं होता तो उस कंडीशन में आपको करना क्या है, सिंपली होम स्क्रीन पे टैप करना है, होम सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाता है ऐड ट्रैक ऑप्शन, इस पर आपको टैप कर लेना होम स्क्रीन स्टाइल पे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ओपन वाला ऑप्शन, इस पर आपको जाना है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ऑटो फिल, इसको आपको इनेबल कर देना होता है। बाकी ये दिख रहा होगा फ्री अरेंजमेंट, इसको आपको टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद इससे क्या होता है कि आप किसी भी ऐप को कहीं भी उठा के आप बड़े आराम से रख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर रख दिए तो यहाँ पर आपका पड़ा रहेगा। बाकी उसको जब आप करते हो तो वो ऑटोमेटिकली उस एरिया को एडजस्ट कर लेता है। जैसे कि यहाँ पे जाएंगे वापस से, इस पर टैप करेंगे, ये वाला ऑप्शन को कर देंगे, ठीक है। अब करने के बाद यहाँ से आप किसी भी ऐप को कहीं भी उठा कर रखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका वापस से वो एरिया को, गैप को फिल कर देता है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। तो कुछ इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।